हेलो गाईज, आज के इस वीडियो में हम लोग NCRT 11th and NCRT 12th में जितने सेप दिये गए हैं, आज हम लोग कम्पलीट कर लेंगे इसके पहले वीडियो में हम लोग सेप देखे थे, आज के वीडियो में भी सेप देखेंगे तो आज complete हो जाएगा NCRT 11th और 12th में जितने भी save दिये गए हैं आप लोग पूरा complete 3-4 बार जब वीडियो देख लेंगे तो आप लोग को एकदम सभी save रट जाएंगे तो NCRT में जितने भी save हैं एक साथ सभी आप लोग देख सकते हैं तो चैनल को आप लोग प्लीज subscribe कर लें क्योंकि आप लोग के help food के लिए चैनल create किया गया है तो चलिए हम लोग save देखते हैं कि कौन सा किसका क्या save है तो चलिए देखते हैं pollen grain are generally तो pollen grain जो होते हैं वो क्या होते हैं spherical होते हैं यह सब हम देख चुके थे तो आप लोग पहले एक बार इसका review कर लिजिए कि देख लिजिए कौन किसका save है यह पिछले वीडियो में हो चुका है हम लोग को कहां से करना है nucleus आप vegetative cell से करना है तो nucleus आप vegetative cell जो vegetative cell होती है उसकी nucleus होती है irregular होती है उसका save क्या होता है irregular generative cell लेक होती है उसका spindle save होता है और omitidia of cockroach तो यह जो cockroach में omitidia पाए जाती है तो omitidia कहां पाए जाती है cockroach के eye में पाए जाती है आँख में पाए जाती है तो यह omitidia यह 2000 hexagonal में पाए जाती है यहां देख लीजिए hexagonal कितनी पाई जाती है काक्रोश के परतेक आँख में 2000 2000 क्या पाई जाती है omitidia पाई जाती है जिसका safe होता है hexagonal होता है hexagonal क्या होता है तो यह देख लीजिए hexagonal यह होता है तो hexagonal safe होती है omitidia का पंसन होता है जैसे काक्रोच अगर कोई चीद्द देखता है, तो उसका जो फीगर होता है, काफी संख्या में बनती है, तो omitidia काक्रोच का safe फ्हेकजागोनल होता है, एंथर की safe क्या होती है, फोर साइड़ टेट्रागोनल होती है, Cotyledon का देख लिजिए Cotyledon जो होते हैं वो shield shape के होते हैं जो grass या maze में पाए जाते हैं Archigonium आप Brayophyte काफी बार बार पूछे जाते हैं Brayophyte की Archigonium female होती है उसकी shape क्या होती है Flask shape होती है तो आप लोग ये note down और बार अगर आप वीडियो देखेंगे तीन से चार बार देख लेंगे तो सभी आप लोग को ये याद हो जाएंगे Gills आप Molusk Molusk के जो Gills होते हैं Moluska के जो Gills होते हैं वो कैसे होते हैं तो Molusk आप Gills जो होते हैं ये feather like होते हैं तो आप देख लिए रेडूला, रेडूला किसमें पाजाती है, यह जो पाइला होती है, गहेंगा जिसको कहते हैं, उसमें पाइला गहेंगा कहते हैं, क्या कहते हैं, गहेंगा साथ कहते हैं, तो पाइला, पाइला में क्या पाजाती है, रेडूला पाजाती है, तो रेडूल लोका हाते हैं तो उसी में यह work करती है तो रेडोला का safe जो होता है फायल लाइक होता है, चीयाशमाटा क्या safe होता है ये अक safe होती है और testis क्या होती है? oval safe होती है और uterus जो होती है? inverted peer में होती है यह देख लिजीए फिंबरी या Clitoris, Fimbry और Clitoris की shape क्या होती है Finger like होती है Fimbry क्या होती है और Clitoris यह आप लोग देख लीजिएगा Finger like होती है Deodenum, Wasarector और High-Wide तो यह new NCRT में तो अब Deodenum को कौन सा shape कर दिया गया C shape कर दिया गया है और तो आप लोग यह note down कर लीजिए C shape Deodenum हो गया है Wasarector High-Wide bone जो होती है यह U shape की होती है तो यह new NCRT जो नई NCRT में आई है अब इसका shape C shape कर दिया गया है Deodenum का Next, Head आप काक्रोच Skypula and Sinus Benus आप फ्राग, जो फ्राग की Skypula and Sinus है और जो काक्रोच की Head है उसकी shape जो होती है क्या होती है Triangular shape होती है Triangular, ऐसे shape होती है यह देख लिजिए Triangular यही है तीन कोने को Triangular कहते है Next, What Health per Logistic Growth Curve यह Ecology का NCRT 12 से Ecology से question दिया गया है जो कर भी यह पूछ रहा है जो population density के respect में और जो time के respect में गराब खिचा गया था तो उसी की बात कर रहा है DN by DT जो formula था आप लोग को याद होगा या नहीं याद होगा तो आप लोग देख लिजिए DN by DT is equal to R N K minus N capacity था K minus N upon K तो यह formula complete था इसका overland यह Logistic curve का तो यह कह रहा है कि overland per Logistic Growth Curve कैसा था तो वो sigmoide था Exponential Algeometry Growth Curve क्या होगा J-shaft या फिर sigmoide तो यहाँ J-shaft दिया गया है इन female cockroach में 7th sternum each sternum का shape क्या था जो female cockroach में यह भी question पूछा जाता है कि यह female cockroach 7th sternum कौन सा shape था board shape Antony NL style of cockroach cockroach में जो antony और NL style पाए जाती है उसका shape जो होता thread like होता है male gonophysis और phallomers जो phallomers होते हैं वो asymmetrical structure होते हैं तो उनकी क्या होती है kaitinus structure होती है मतलब kaitras लिखा गया यहाँ पर kaitinus होना चाहिए तो आप लोग देख लीजिए अभी इसको एक दम clear कर दे रहा है student यह जो male gonophysis और phallomers लिखा गया यह cockroach में होता है तो cockroach में इसका shape क्या होता है यहाँ पर kaitinus लिखा गया यह थोड़ा misprint हो गया था हमसे तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं यह c-e-e-ch kaitinus लिखा गया क्या लिखा गया है kaitinus लिखा गया इसकी spelling क्या c-e-e-ch-i-t-i-e-n-o-u-e-s kaitinus होती है इसका kaitinus और asymmetric होती है मतलब इसका कोई symmetry नहीं होता है asymmetric structure होता है और यह देख लिखे लिखे यह micro-sporangium का shape क्या होता near circular in outline in transfer section के अगर करा जाएगा तो near circular यह like circular होगा तो यह student यह सभी shape थे चलिए हम लोग next video में कुछ देखेंगे कि bait के बारे में अपकी जितनी anxiety में bait दिया गया कि किसका जैसे kidney हो गया, liver हो गया heart हो गया, brain हो गया यह सब का देखेंगे कितना bait होता है कितना version होता है तो next video में और important होने वाला student आप ही लोग के लिए channel create किया गया है तो आप ही लोग का help होगा तो आप लोग channel को तेजी से grow कराई अपने friends में जरूर share करें और channel को subscribe कर लें बेल आइकन प्रेस कर लें कि जैसे ही आपको कोई notification देता है तो आप लोग तुरंत आप लोग को कोई video पड़े तो notification पहुच जाती है तो student आप लोग description चेक किया करिए उसमें important video की link दी जाती है और कोई link दी जाती है तो आप लोग वहाँ से link से direct objective question के link दी जाते हैं या फिर कोई भी link की दी जाते हैं तो आप लोग वहाँ एक बार visit करके देखा करिए description box चेक किया करिए तो चलिए हम लोग next video में आएंगे NCRT में जितने बेट दिये गए हैं सभी चीज के NCRT 11th और 12th में सभी देखेंगे और student ये सभी question entrance exam में बनते हैं इसलिए आप लोग ये बार बार चला के 2-4 बार देखेंगे सभी से आप लोग को याद हो जाएंगे चलिए student हम लोग next video में देखेंगे Thank you